Power and labour in the family. ये टॉपिक बेसिकली जिस थीम को रिफ्लेक्ट करता है वो ये है कि वो ख़ानदान ख़ास तौर पर जिनके यहाँ जो मर्द हज़रात हैं उनकी तरबियत इसी नहज पर की जाती है कि उन्हें ही अपने ख़ानदान को लेकर चलना है। That patriarchy is an analytical concept referring to a system of political, social and economic relations and institution structure around the younger around the gender inequality of socially defined men and women. देखिए, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन की बुनियाद सोशलाइजेशन है, यानी मुआशरती तरबियत जो आगे चलकर सियासी रवैयों से ज़ाहिर होती है। लेकिन जो मुआशरती तरबियत का पहला कदम है उसमें बहुत सारे जो रवायती मुआशरे हैं और रवायती मुआशरों के साथ साथ इवन आज 21वीं सदी के अंदर भी बहुत सारे मुल्कों में आज भी जेंडर बाइसेस मौजूद हैं। मर्द और औरत की तफरीक के लिहाज से पहले तो यही समझा जाता है कि मर्द की ये ज़िम्मेदारी है कि उसने कमाना है और उसने अपने ख़ानदान को लेकर चलना है। लेकिन ऐसे मुआशरे जो पेट्रियार्कल सोसाइटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, where women are collectively excluded from all participation in political and economic life. यानी ख़वातीन का हिस्सा ना तो रखा जाता है कि वो मर्द के साथ मिलकर काम करके कुछ मुआशी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, और जब वो मुआशी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं करती तो फिर उनका सियासी रोल जो है वो भी नहीं रहता। लेकिन आजकल हम अगर देखें कि family in modern society is becoming more symmetrical and partners are seen taking part in work inside home as well as outside home. This is called share conjugal roles being performed by both partners. So men and women have defined roles to be played in home and outside. Some people see this as inequality between men and women. बाज़ जगहों पर ये कहा जाता है कि ख़वातीन और मर्द जो हैं वो बराबर की ज़िम्मेदारी अदा करें, लेकिन बाज़ इसी चीज़ को कुछ लोग ऐसे भी इंटरप्रेट करते हैं कि ये बहरहाल नाइंसाफ़ी है कि ख़वातीन घर भी देखें और बाहर भी देखें। तो इन कॉन्सेप्ट्स की मुख्तलिफ़ किस्म की जो इंटरप्रटेशंस हैं उस पर कई डिबेट्स चलती हैं। जैसे एक स्कूल ऑफ थाट जो है वो फेमिनिज़म का है, उनका ये ख़्याल है कि जो सोसाइटी के अंदर जो फुल इकनॉमिक, पॉलिटिकल और इक्वली फॉर वुमेन का जो कॉन्सेप्ट है वो उसको प्रमोट करते हैं, और जो वेस्टर्न ट्रेडिशंस हैं जिसके अंदर आम तौर पर फिर ख़वातीन के ऊपर किसी भी किस्म का चेक एंड बैलेंस के ऊपर भी एतराज़ात किए जाते हैं। लेकिन जो रवायती मुआशरे हैं उनके अंदर जहाँ पर ख़वातीन के पास मवाक़े हैं, जहाँ पर कि ख़ानदान को बनाने का काम या ख़ानदान की ज़िम्मेदारी को मर्द के साथ निभाने का जो ट्रेंड है वो भी मौजूद है, तो हम आम तौर पर इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जो पावर है या अथॉरिटी है, ये आजकल की दुनिया के अंदर 21वीं सदी के अगर अंदर हम अगर इवेलुएट करना चाहें तो ख़ानदानों के अंदर ये ज़िम्मेदारी अब मुश्तरका तौर पर अदा की जा रही है या ऐसा ट्रेंड बन रहा है कि मर्द और मर्द और ख़वातीन मिलकर अपनी ज़िम्मेदारियों को मुश्तरका तौर पर ना सिर्फ सर अंजाम दें बल्कि अपने बच्चों के ख़ानदान की बेहतरी की खातिर अगर दोनों को मिलकर मुआशी जदोजहद भी करनी है और इसके साथ साथ मिलकर अगर अपने अफराद, अपने बच्चों की तरबियत भी करनी है तो वो इसको बखुशी सर अंजाम देने के लिए तैयार हैं। लेकिन इसमें जो एक एरिया ऑफ कंसर्न है वो ये है कि क्या जो लोग बाहर जाती हैं, ख़ास तौर पर वो ख़वातीन जो काम के लिए बाहर निकलती हैं, क्या उनको मुआशरा तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए तैयार है? क्या सियासी निज़ाम के अंदर ख़वातीन के लिए बराबरी के मवाक़े मौजूद हैं, यानी विमेन एम्पावरमेंट के मवाक़े अगर तो मौजूद हैं, अगर तो उनके पास सोशल सिक्योरिटी अवेलेबल है, तो ज़ाहिर है कि पावर एंड लेबर का जो कॉन्सेप्ट फैमिली के लिहाज से है, इसमें दोनों के बराबरी बराबर के फ़राइज़ हैं और दोनों का ही किरदार जो है वो इंतहाई अहम समझा जाता है।